जय हिंद साथियों। दोस्तों, UP police assistant operator, head operator और कर्मशाला कर्मचारी की जो पोस्ट निकाली गई हैं, लगभग तेईस सौ के आसपास जो पोस्ट हैं, तो उसके लिए आप लोग लंबे अरसे से एग्ज़ाम का इंतज़ार कर रहे हैं। तो एग्ज़ाम डेट क्या फ़िक्स हो गई है? तो देखिए, अभी एग्ज़ाम डेट फ़िक्स नहीं हुई है, तो कब तक एग्ज़ाम होने के पूरे पूरे आसार हैं, ठीक है ना। एग्ज़ाम कौन कराएगा, N S I E T करवाएगा या फिर टी सी एस करवाएगा, और आपके हिसाब से कौन सा जो कंपनी है उसको एग्ज़ाम का जो टेंडर है वो देना चाहिए। तो देखिए, इन सभी चीज़ों पर आज की इस वीडियो के ज़रिए मैं थोड़ा सा प्रकाश डालूंगा। ज़्यादा समय मैं आपका लूँगा नहीं, दो से तीन मिनट में ही जो अपनी बातें हैं वो रख दूंगा। तो देखिए, जो एग्ज़ाम डेट है हाल फिलहाल में अभी फिक्स नहीं हुई है, ठीक है ना, लेकिन इसके एग्ज़ाम की जो संभावनाएं हैं वो बहुत तेज़ गति से अब बढ़ने लगी हैं, क्योंकि जो भर्ती बोर्ड है जो रुका हुआ था यूपीएसआई की भर्ती को लेकर के यूपीएसआई पचानवे सौ चौंतीस पोस्ट, ये जो मामला कोर्ट में विचाराधीन है, इसे लेकर भर्ती बोर्ड लंबे अरसे से इन उलझनों में फंसा हुआ था। तो फाइनली आप लोगों को पता होगा कि सत्रह अक्टूबर से यूपीएसआई के लिए जो मेडिकल की प्रक्रिया है वो शुरू हो गई है और लगभग इकतीस तारीख तक इसे संपन्न करा लिया जाएगा। वहीं अगर मैं बात करूं लिपिक लेखा और जो अन्य जो वैकेंसी गोपनीय विभाग में जो निकाली हुई थी उपनिरीक्षक वाली, उसके लिए टाइपिंग टेस्ट भी अठारह अक्टूबर से जो है स्टार्ट हो गया है। तो कुल मिलाकर मैं कहूँगा कि जो भर्ती बोर्ड है वो निरंतर अब गति पकड़े हुए है, काम जो है वो तेज़ गति से किया जा रहा है अब भर्तियों पर, क्योंकि अब जो चुनाव है वो भी लगभग नज़दीक आता चला जा रहा है चुनाव भी। तो इसलिए आप लोग ये मान के चलिएगा कि आपको ये एक बात कहना कि भाई एक डेट फिक्स हो गई है एग्ज़ाम की और आ, मैं फ़िक्स कर दूं कि भाई आपका जो एग्ज़ाम है वो अगले आ, दो से तीन महीने में करा लिया जाएगा, ठीक है ना। तो ये कह पाना देखिए मेरा पागलपन है अगर मैं ऐसा कहता हूँ तो, क्योंकि ये जो चीज़ें होती हैं संभावनाओं के ऊपर बोली जाती हैं। अब संभावना यही बन रही है कि जो लगभग भर्ती बोर्ड के ऊपर काम था वो समाप्ति की ओर है। वो कैसा समाप्ति की ओर है। मेडिकल यूपी यूपीएसआई के मेडिकल हो जाएंगे, एएसआई वाली जो भर्ती निकाली गई है असिस्टेंट वाली, तो एएसआई वाली, सॉरी एएसआई की जो भर्ती निकाली गई है उसके टाइपिंग टेस्ट हो जाएंगे, लिपिक लेखा आदि के इसके भी हो जाएंगे। तो कहने का मतलब है फिर भर्ती बोर्ड के पास में ज़्यादा सब जो काम है वो नहीं बचेगा और ज़्यादा समय भर्ती बोर्ड आपके एग्ज़ाम में फिर नहीं लगाएगा। तो आपका जो एग्ज़ाम है, ठीक है ना, मेरे हिसाब से एक और अगर मैं ये बोलूँ कि भाई मेरे हिसाब से कब तक कराया जा सकता है, हालांकि इस बारे में बोलना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है। मैंने अभी आप लोगों से एक लाइन बोली थी कि भाई इस बारे में कुछ भी कह पाना मेरा पागलपन है, लेकिन थोड़ा सा पागलपन आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ। मेरे हिसाब से अगले एक से डेढ़ महीने में, एक से डेढ़ महीने में आप लोगों को इस एग्ज़ाम से रिलेटेड सूचना ज़रूर मिल जाएगी। आप लोग कहेंगे ये तो धूल में लट्ठ लगाने वाली बात हुई, एक से डेढ़ महीने में तो हो ही जाएगा। तो देखिए मैं आप लोगों को बता दूं, संभावनाओं पर काम होता है। अभी हाल ही में ये जो सूचना है वो जारी नहीं की जा सकती क्योंकि अभी त्योहारों का माहौल है। अभी आपके छः सात सात आठ दिन तो त्योहारों में ही गुजर जाएंगे, ठीक है ना। उसके बाद में कोई सूचना आगे बढ़ सकती है। तो देखिए त्योहारों के बाद भी एकाएक इसे लेकर कोई सूचना जारी नहीं हो सकती। तो फिर भी मैं यही कहूँगा कि लगभग आप लोग एक माह से ऊपर का जो समय है, फिर भी आप अपने एग्ज़ाम को लेकर चलिएगा कि भाई एक माह से ऊपर का जो समय है वो बिल्कुल हो सकता है, ठीक है भैया। तो देखिए जितनी छोटी मोटी जानकारी मेरे पास थी मैंने आप लोगों को पहुंचा दी है। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है, मैं हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि जितने भी कैंडिडेट ने फॉर्म भरा है ना, ये एग्ज़ाम डेट ना देखें कि एग्ज़ाम कब होगा कब नहीं होगा। अगर एग्ज़ाम पीछे भी हो रहा है ना, पीछे भी हो रहा है, तो ये आप लोगों के लिए फ़ायदा है क्योंकि आप लोगों को तैयारी करने का अच्छा मौका मिल रहा है। और आप लोग कहेंगे तैयारी तो कर रहे हैं लेकिन कंपटीशन भी तो उतना ही बढ़ रहा है। हाँ, मैं इस बात से बिल्कुल सहमत हूँ कि भाई जितना एग्ज़ाम पीछे हट रहा है कंपटीशन उतना तेज़ गति से बढ़ रहा है, ठीक है ना। और इसलिए बढ़ रहा है क्योंकि बच्चा तैयारी में पूरा अपना मतलब जी जान लगा देगा। तो पर इन चीज़ों से आप लोगों को घबराना नहीं है, ठीक है भैया, घबराइए मत। एग्ज़ाम लगभग दोस्तों टीसीएस को करा लेना चाहिए क्योंकि एनएसआईटी जो है ये भरोसे वाली नहीं है, क्योंकि अभी यूपीएसआई में इसने पूरा जो धांधले का खेल है वो खेला है। तो कहने का मतलब ये है टीसीएस को यदि ठेका मिल जाता है तो टीसीएस अच्छा एग्ज़ाम कराती है, पेपर लीक होने की जो संभावनाएं हैं बहुत ज़्यादा कम होती है। और एनएसईआईटी जो है ये भ्रष्ट जो है कंपनी है, यूपीएसआई का इसने मतलब खेल ख़राब कर दिया है, भर्ती जो है वो मतलब बेईमानी से करा दी है। तो इस प्रकार से अगर ऑपरेटर वाली भर्ती में हो जाता है तो आप लोगों के साथ धोखे जैसी बातें होगी। और मैं तो ये कहूँगा कि टीसीएस को एग्ज़ाम ये करा लेना चाहिए और टीसीएस को ही भर्ती बोर्ड को ठेका जो है वो दे देना चाहिए, ठीक है भैया। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और अंत में मैं यही कहूँगा कि अब चल रहा है अक्टूबर, ठीक है, अक्टूबर आपकी जो सूचना है ना वो नवंबर में आ जानी चाहिए। नवंबर में बिल्कुल सूचना आ जानी चाहिए। नवंबर में कभी भी आपके एग्जाम की सूचना आ जाएगी। ये लगभग दोस्तों मैं कह सकता हूँ कि नवंबर में आ सकती है, संभावना पूरी पूरी है। हर बात संभावना के बल पर ही की जाती है, ठीक है ना। अब ये तो है नहीं भी हनुमान तो हो नहीं भी छाती फाड़ के दिखा दूँ कि लो जो आपका एग्ज़ाम अब हो जाएगा, लेकिन एक संभावनाओं पर चल रही है और पूरी दुनिया संभावना पर चल रही है और पूरा यूट्यूब भी संभावना पर ही चल रहा है, ठीक है भैया। जय हिंद, वंदे मातरम।